जैसे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है Pitch ऑफ the Sound. तो हम लोग जो साउंड वेव पढ़ा है, राइट, तो दो कैरेक्टरिस्टिक होती है साउंड वेव्स की। साउंड वेव्स में दो चीजें होती है, एक होता है Pitch ऑफ the Sound, आपने देखा होगा ना Pitch, ठीक है। Now what is pitch? Pitch is nothing but what? Perception of a sound frequency. हम लोग बोलते हैं पता है डेली लैंग्वेज में high pitch sound, low pitch sound, right. High pitch मतलब लड़कियों का साउंड हाई, मतलब लड़कियाँ जब बोलती है तो हाई Pitch होता है, ठीक है, लड़के बोलते हैं तो लो Pitch होता है। तो basically it is a perception of a sound frequency by human brain, ठीक है। अब लो Pitch मतलब क्या, देखो लो Pitch का मतलब क्या, देखो यहाँ पे ये चीज लिखा है, लो Pitch का मतलब क्या होगा, यहाँ पे लिखा है ना, यहाँ पे लो फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी देखो यहाँ पे कम है ना फ्रीक्वेंसी। हाई Pitch का मतलब क्या है, वेवफॉर्म कैसे दिखेगा, हाई Pitch मतलब क्या है, यहाँ पे क्या दिख रहा है, high frequency. So high pitch मतलब हाई फ्रीक्वेंसी, लो Pitch मतलब लो फ्रीक्वेंसी। अगेन थेरोटिकली, इसलिए मैंने पूरा का पूरा यहाँ पे ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा हुआ है। So frequency range for the sound wave देखो यहाँ पे क्या क्या है, यहाँ पे देखो फ्रीक्वेंसी इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक रेंज मतलब फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, 20 हर्ट्ज से कम। अब क्या होता है ना ऑडिबल रेंज फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज, ये तो अपन को पता ही है, जो ह्यूमन ईयर हम लोग सुन सकते हैं, राइट। उसके बाद अल्ट्रासोनिक फ्रीक्वेंसी रेंज देखो क्या होती है, 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर जो बैट सुन सकता है। ये सब बचपन में आपने पढ़ा होगा, राइट। जब कोई हम लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन करते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन में ही वो इस तरीके से दिखता है, राइट। सिंपल हार्मोनिक मोशन जब करते हैं तो इक्वेशन उसका साइन और साइन एंड कॉस में आता है। तो ये जो ऐसा वेव रिप्रेजेंटेशन मैंने किया हुआ है, हमेशा हर एक साउंड वेव इस तरीके से नहीं दिखेंगे जो साउंड सोर्सेज होते हैं। तो हमेशा ऐसा मत बोलो कि जो हम लोग बोल रहे हैं हमेशा वो साइनोसाइडल होगा, नहीं, मतलब साइन एंड कोसाइन वाला टाइप होगा, नहीं। और हर एक वेव अपन जो यहाँ पे पढ़ रहे हैं वो कौन सा वेव, वेव पढ़ रहे हैं, plane progressive wave, right, plane progressive wave या एस एच डब्ल्यू, हम लोग plane progressive wave plus S H, S H W पढ़ रहे हैं, सिंपल हार्मोनिक वेव पढ़ रहे हैं। अब यहाँ पे देखो दो टाइप के वेव्स यहाँ पे अलग से मैंने किए, spherical waves and cylindrical waves, ठीक है। जो हमने अभी तक जो वेव किया वो क्या था, एक ऐसा पार्टिकल ऐसा ऐसा करता है, वेव ऐसे ट्रेवल होती है, और जहां पे आपने देखा होगा एम्पलीट्यूड क्या होता है वेव का, वेव का जो एम्पलीट्यूड होता है वो क्या था, कांस्टेंट था, राइट। कांस्टेंट था मतलब, कांस्टेंट था मतलब क्या, कोई भी डिस्टेंस पे पकड़ेंगे हर एक का एम्पलीट्यूड, हर एक पार्टी का एम्पलीट्यूड क्या होगा, सेम होगा, एम्पलीट्यूड सेम है। Spherical wave and cylindrical waves में डिस्टेंस के साथ एम्पलीट्यूड बदलता है। जैसे मैंने यहाँ पे स्फेरिकल वेव किया है, स्फेरिकल वेव मतलब क्या, एक पॉइंट सोर्स है, ऐसा पकड़ लो पॉइंट सोर्स। अब मुझे बताओ एक यहाँ पे सोर्स है या एक स्पीकर रखो, स्पीकर जब आवाज निकलेगा तो वो हर एक डायरेक्शन में निकलेगा, थ्री डायमेंशन में, हर डायरेक्शन में निकलेगा।
और वो थ्री डायमेंशन में पूरा, मतलब आप देखोगे तो थ्री डायमेंशन में वो ट्रेवल करेगा, ठीक है। बाद में वेव ऑप्टिक्स में एक टर्म आता है वेव फ्रंट, वेव फ्रंट करके टर्म आता है, ठीक है। वेव फ्रंट का मतलब क्या होता है कि पहले एक वेव निकली, फिर दूसरी वेव निकली, तो उसके अंदर मतलब वो हाइजेन प्रिंसिपल्स वगैरह आप पढ़ोगे बाद में वेव ऑप्टिक्स में। अभी के लिए ऐसा पकड़ लो, जो बेसिकली यहाँ से निकलेंगे तो ये जो इसका जो वेव फ्रंट आएगा वो आएगा spherical wave front. Spherical wave front का मतलब क्या है, पूरा थ्री डायमेंशनल में पूरे के पूरे सारे वेव्स निकलेंगे, ठीक है। तो अब सारे के सारे थ्री डायमेंशन में वेव्स निकलेंगे। एक सिंपल सी बात मैं आपको बताऊँ, let's say ये, ये एक सोर्स है, ठीक है, ये सोर्स है, इसका पावर है पी नॉट, ठीक है, पावर कितना है, पी नॉट what है। What is, what is intensity guys? Intensity का वो क्या होता है, what is intensity? It is power divide by area, power per unit area, ठीक है। तो P naught divide by area A. अब मुझे बताओ, कोई भी डिस्टेंस पकड़ लेते, कोई भी डिस्टेंस अपन ने एक्स पकड़ा, अब एक्स डिस्टेंस पे मैं एक्स डिस्टेंस पे थ्री डायमेंशनल में पूरा का पूरा वेव को एनालाइज कर रहा हूँ। मतलब वेव अभी वेव बेसिकली पूरे स्फीयर पे पहुँचा होगा जिसका रेडियस एक्स होगा, जो वेव यहाँ से निकला होगा वो एक्स पे पहुँचा होगा, तो एक्स पे पहुँचने वाला, पहुँचने वाला पूरा का पूरा वेव को मैं एनालाइज कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब एक्स पे जो स्फीयर का जो एरिया है, तो इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, P naught divide by area of sphere क्या होता है, फोर पाई एक्स स्क्वायर। अब हम लोग ने एक चीज पढ़ी होगी कि इंटेंसिटी जो होता है, intensity, intensity is proportional to amplitude का स्क्वायर, बराबर, ये अपन ने भी देखा था, amplitude square and frequency square. So intensity is proportional to amplitude square. तो इसका मतलब क्या हुआ, एम्पलीट्यूड स्क्वायर, ठीक है, basically it is proportional to क्या हो गया, P naught by some four pi x square आ गया। तो इसका मतलब एम्पलीट्यूड is proportional to क्या आ गया, एम्पलीट्यूड is proportional to क्या आ गया, वन बाय एक्स आ गया ना, बराबर। तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं फॉर स्फेरिकल वेव्स जो एम्पलीट्यूड होगा, एम्पलीट्यूड होगा it varies inversely, मतलब it is, it is what, ये देखो, ये जो, ये जो रिलेशन है वो देखो इस तरीके से होगा, A is equal to A naught by X तरीके से लिखेंगे। तो अपने को सपोज वेव इक्वेशन लिखना है तो मैं इधर यहाँ पे लिख देता हूँ for spherical waves the wave equation is going to be ऐसे, y is equal to, जो एम्पलीट्यूड कांस्टेंट नहीं रहेगा, it is going to be A naught divide by X, जो भी होगा sine omega t minus k x, एक, एक डायमेंशन में अपन ने सपोज मेजर किया तो, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिकली आएगा इक्वेशन। तो ध्यान में रखना ये इस चीज इंपॉर्टेंट है। This is for what, spherical wave. For cylindrical wave क्या होगा, सिलेंड्रिकल मतलब सिलेंडर से सिलेंड्रिकली इस तरीके से वेव निकल रही है, ठीक है। तो फॉर सिलेंड्रिकल, अब, अब यहाँ पे सिंपल वापस इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, सेम चीज यहाँ पे वैसे का वैसा करो, इंटेंसिटी is what, suppose इसका सिलेंड्रिकल जो है इसका पावर पी नॉट लिया मैंने, तो ये चीज हो जाएगी P naught divide by area. अब ये डिस्टेंस मैंने एक्स किया और इसका हाइट, अब हाइट क्या है, ये तो एल मान लेते हैं, ठीक है, इसकी लेंथ एल मान लेते हैं, तो पी नॉट डिवाइड बाय क्या, two pi x, surface area क्या होगा, two pi x into L हो जाएगा एरिया।
अब यहाँ पे देखो इंटेंसिटी is proportional to क्या हो गया, एक्स हो गया, बट तुम लोग को पता है intensity is proportional to A square है, तो ए जो है amplitude it is proportional to क्या आ गया, वन बाई रूट एक्स आ गया ना यहाँ पे। तो, तो एम्पलीट्यूड जो है इस केस में, मतलब सिलेंड्रिकल Waves में एम्पलीट्यूड is proportional to क्या आ गया, मतलब एम्पलीट्यूड इक्वल टू क्या आ गया, A naught by root x आ गया, ठीक है। ये जस्ट ऐसे ही मैं बता रहा हूँ, इसमें ज्यादा दिमाग मत लगाओ, बस इतना ही है कि ध्यान में रखना सिलेंड्रिकल एसएचएम मतलब सिलेंड्रिकल एसएचएम Waves कैसे होंगे, ठीक है, simple harmonic waves HHW basically. तो सिंपल सिलेंड्रिकल एसएचडब्ल्यू कैसे होंगे, तो y is equal to, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, मैं इस इक्वेशन को वापस कलर में लिख देता हूँ, y is equal to यहाँ पे हो जाएगा A naught divide by root x, इस तरीके से होगा। देखो यहाँ पे एम्पलीट्यूड बदलते जा रहा है, एक जस्ट एक्स्ट्रा पॉइंट से दो एक्स्ट्रा पॉइंट से जो आपके दिमाग में डालना है। देखो स्फेरिकल Waves मतलब क्या कि एक सेंटर पे अपने सोर्स रखा हुआ है, सब जगह से Waves निकल रही है, ठीक है। और सिलेंड्रिकल मतलब क्या, एक पेन है, पेन ऐसे पेन टाइप का चीज, ठीक है। अभी जैसे कि पेन है, ये, ये एक पेन है, यहां से पूरा का पूरा Waves निकल रहा है, मतलब एक, एक लेंथ, एक रॉड से निकल रहा है। इन शॉर्ट एक रॉड ले लो, एक रॉड है यूनिफॉर्म रॉड, वहां से पूरा का पूरा साउंड निकल रहा है, तो एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में निकलेगा वो, ठीक है, उस तरीके से। तो एक हो गया पॉइंट सोर्स जहां से Waves निकल रही है, और दूसरा सोर्स क्या हो गया, एक रॉड, ठीक है। तो यूनिफॉर्म लाइन सोर्स लिखा है ना यहाँ पे, देखो यूनिफॉर्म लाइन सोर्स, और यहाँ पे क्या हो गया पॉइंट सोर्स। अब यहाँ पे देखो loudness level of a sound, ठीक है। अब Loudness लेवल क्या होता है, what is loudness? आपने देखा होगा कभी-कभी आवाज आपको ना बहुत ज्यादा जोरदार दिखता है, जोरदार दिखता नहीं, सॉरी, कभी-कभी आपने देखा होगा आवाज आपको जोरदार सुनाई आता है, ठीक है। एम्पलीट्यूड बढ़ेगा, एम्पलीट्यूड बढ़ेगा तो देखो इंटेंसिटी बढ़ेगी, सिंपल सी बात है, तो अपना और पावर बढ़ेगा। तो बेसिकली सिंपल सी बात है कि loudness level of a sound क्या होता है, ठीक है। तो अब यूनिट ऑफ Loudness, आपको पता है, अ, Loudness का यूनिट क्या होता है, यहाँ पे वैसे भी लिखा भी है और आपने पढ़ा भी होगा, क्या होता है वो यूनिट, डेसिबल, बिल्कुल। तो डेसिबल होता है, डीबी करके लिखते हैं अपन, ठीक है। डेसिबल में उसको अपन लोग मेजर करते हैं। अब ये क्या है, 10 times increase in the sound intensity, 2 times increase in the loudness perception by human ear. ये नॉर्मल एक थ्योरेटिकल चीज है, थ्योरेटिकल चीज है, इसलिए मैंने लिख के रखी है। अब minimum sound intensity human ears can detect is called, मतलब ये कितना होगा, ठीक है, ये तो मिनिमम इंटेंसिटी, अब इस कॉल वगैरह नहीं लिखता मैं। Minimum sound intensity the human ears can detect कितना होगा, ठीक है, किसी को पता है क्या कितना होता है? नहीं, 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 ह्यूमन देखो इंटेंसिटी, इंटेंसिटी एम्पलीट्यूड लेवल की बात, हम इंटेंसिटी की बात करें, देखो सिंपल, इंटेंसिटी बढ़ेगी Loudness बढ़ेगा, Loudness बढ़ेगा मतलब जितना एम्पलीट्यूड बढ़ेगा उतना इंटेंसिटी बढ़ेगा, इंटेंसिटी बढ़ेगा उतना ही अपने को सुनने में ज्यादा आएगा, राइट। तो वो जो होता है नहीं, फ्रीक्वेंसी में मत बोलो भाई, फ्रीक्वेंसी तो हो गया ना Pitch. देखो दो चीजें होती है, Pitch एंड Loudness. Pitch किसके ऊपर डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी के ऊपर, हो गया काम।
Loudness किसके ऊपर डिपेंड रहता है? एम्पलीट्यूड के ऊपर। तो बेसिकली ध्यान में रखना, जो मिनिमम हम लोग जो सुन सकते होता है ten to the power minus twelve watt per metre square, intensity है ना, तो पावर, ठीक है, क्या ध्यान में रखना। अब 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 सिंपल मैं आपको बताऊं, अब डेसिबल में मुझे उसको कन्वर्ट करना है, उसको डेसिबल में मुझे कन्वर्ट करना है तो एक फॉर्मूला होता है वहां पे, ये सब कुछ ध्यान में देखना। डेसिबल में किसी चीज को कन्वर्ट करना होता है, कितना डेसिबल साउंड है, ठीक है, तो कितना डेसिबल साउंड है ये अपने को चाहिए। तो क्या होता है, देखो मैं यहां पे सिर्फ लिख के रखता हूं कितना डेसिबल है, तो टेन लॉग ऑफ, ठीक है, ten into log of, log of log to the base ten इसमें, ठीक है, इसमें कोई भी इंटेंसिटी लो डिवाइड बाय मिनिमम इंटेंसिटी। अब मिनिमम इंटेंसिटी को आई नॉट लिखते हैं, तो ये जो मिनिमम इंटेंसिटी था ये क्या हो जाएगा, आई नॉट. जैसे ह्यूमन ईयर कितना सुन सकता है तो आई नॉट कितना है वो ten to the power minus twelve, और अपनी नॉर्मल इंटेंसिटी। तो ये होता है बेसिकली, जब मुझे बताओ मतलब जो इंटेंसिटी आ रही है वो आई नॉट के बराबर है, ठीक है, तो मुझे बताओ यहां पे क्या दिखेगा, मतलब पहले चीज एकदम कोई भी बिल्कुल साउंड नहीं है, कोई बिल्कुल साउंड मतलब नहीं, एकदम मिनिमम आ रहा है, इसका मतलब आई की वैल्यू किसके बराबर होगी, आई नॉट के बराबर होगी। भाई आई की वैल्यू आई नॉट के बराबर होगी, तो मुझे बताओ आंसर कितना आएगा। चलो इसको मैं एल लिखता हूं, तो कितना आएगा, एल की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पे, Loudness कितना आएगा, Loudness लेवल है भाई टेन, यहाँ पे देखो ना टेन लॉग ऑफ, सॉरी यहाँ पे मैं जो लिख रहा हूं ध्यान से देखो, ten log of I by I naught, तो I naught by I naught मतलब वन, तो लॉग ऑफ वन कितना होता है, जीरो ना, तो जीरो डेसिबल साउंड हो गया। जीरो डेसिबल साउंड मतलब नो साउंड, मतलब क्या है, एकदम मिनिमम इंटेंसिटी है, एकदम धीरे धीरे, मतलब लोग बोल ही नहीं रहे इन शॉर्ट, ठीक है, हम लोग बोलते हैं पिन ड्रॉप साइलेंस टाइप, ठीक है, वहां पे भी कुछ ना कुछ साउंड तो रहता ही है, बट ये मिनिमम इंटेंसिटी साउंड बोल सकते हैं। जो लाइब्रेरी में हम लोग जाते हैं, देखो ये कुछ कुछ चीजें मैंने आ, आ, लिखी है इधर उधर जगह से, ठीक है, एच में भी कुछ कुछ चीजें हैं यहाँ पे लिखी हुई। नो साउंड मतलब जीरो डेसिबल। लाइब्रेरी में जो हम लोग जाते हैं वो ट्वेंटी टू थर्टी डेसिबल का साउंड होता है। नॉर्मल कन्वर्सेशन, इसमें कोई ऐसा ये नहीं है थेरोटिकल, मतलब जस्ट लिख के रखा है मैंने। जो एकदम हार्श होता है ना, हार्श, अपने को ऐसा लगता है यार अभी तो बहुत आ, कान दुखने चालू होते हैं, वो साउंड अराउंड 120 डेसिबल तक जाता है, ठीक है। सो 120 डेसिबल मतलब मैक्सिमम, भाई उसके ऊपर तो अपने कान फट जाएंगे, मतलब बीमार हो जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो ये टाइप के साउंड का डेसिबल लेवल यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, लेकिन ध्यान में रखना अपने को एक ही फॉर्मूला के ऊपर काम करना है जो कि ये है।